Hello and welcome to the our new YouTube channel Ignite Desire Education. तो जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अब से हम नई सीरीज़ यानी कि एनर्जी कंजर्वेशन के ऊपर वीडियोस बनाने वाले हैं। तो इस इस वीडियो में हम एनर्जी कंजर्वेशन के सब टॉपिक primary energy के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अभी अब तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें हमारे नए चैनल ignite desire education को, क्योंकि हम एजुकेशनल वीडियोस को लगातार अपने चैनल पे अपलोड करते रहते हैं। So let's talk about primary energy. वो एनर्जी जो हमें नेचर से डायरेक्ट मिल जाती है उसे हम primary energy बोलते हैं, यानी कि इसके लिए हमें ह्यूमन इंजीनियर्ड कन्वर्जन प्रोसेस की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि हम इसे डायरेक्ट ही प्राप्त कर सकते हैं एज सोलर एनर्जी और raw fuels. Primary energy non renewable और रिन्यूएबल दोनों तरीके की हो सकती है। नॉन रिन्यूएबल और renewable energy के बारे में हम आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। और रही बात एनर्जी की, तो हमने प्रीवियस वीडियो में एनर्जी के बारे में आपको बताया था और वहाँ पे अपना सिलेबस भी बताया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो देख लीजिए। सो primary energies हमें डायरेक्टली नेचर से मिल जाती है, like coal, oil, natural gas and wood. इसके अलावा अर्थ हीट भी हमें जियोथर्मल एनर्जी के रूप में, इसे भी एक primary energy कहा जाता है। सो, अब बात करते हैं उनके बारे में जो primary energy नहीं है। Primary energy जैसे crude oil, coal, wind, natural gas, ये सभी तो primary energy हैं, बट हम इन एनर्जीज़ के थ्रू कन्वर्ट करके जो एनर्जीज़ बनाते हैं जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी, उन्हें हम primary energy की कैटेगरी में नहीं रखेंगे, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया था कि यानी कि primary energy का कन्वर्जन नहीं किया जाता है। सो, अब बात करते हैं क्या कोक और चारकोल प्राइमरी फ्यूल्स हैं, तो जवाब होगा नहीं, ये चार ये कोक और चारकोल प्राइमरी फ्यूल्स नहीं है। कारण ये है कि कोक हम कोयले से बनाते हैं और चारकोल का हम लकड़ी के प्रयोग करके बनाते हैं। सो यानी कि हम इनका एक तरीके से फॉर्म इनकी कन्वर्ट कर रहे हैं या कन्वर्जन कर रहे हैं हम यहाँ पे। सो ये एक प्राइमरी फ्यूल नहीं है। सो I think अब आपको समझ में आ गया होगा कि primary energy किसे कहते हैं और प्राइमरी फ्यूल्स किसे कह, कहा जाता है। सो प्राइमरी फ्यूल से प्राप्त होने वाली एनर्जी को ही primary energy कहा जाता है।
So petroleum, natural gas, coal, biomass, flowing water, wind and solar radiation, ये सभी एग्जाम्पल हैं प्राइमरी। सन को primary source of all energy भी कहा जाता है। इसके थ्रू ही अर्थ प्लेनेट पर जीवन संभव हुआ है और जितनी भी तरीके की हाइड्रोलॉजिक साइकिल्स होती हैं उसमें सन का एक इंपॉर्टेंट रोल है। हम ये जानते हैं कि सन के थ्रू हमें एनर्जी हीट और लाइट के फॉर्म में प्राप्त होती है। सो, उसके बाद हम sunny modules like solar panels के थ्रू इस प्रकार से एनर्जी को प्राप्त करते हैं। कंट्रोलर चार्ज तक पहुंचाई जाती है, देन बैटरी में और उसके बाद इन्वर्टर को चार्ज किया जाता है। सो, इस प्रकार से प्रोसेस से हमें सोलर एनर्जी प्राप्त होती है। अब बात करते हैं क्या इलेक्ट्रिसिटी एक primary energy है, तो वीडियो के स्टार्ट में ही मैंने आपको बताया कि primary energy किसी भी प्रकार के कन्वर्जन के थ्रू प्राप्त नहीं होती, यानी कि अगर आप किसी एनर्जी को कन्वर्जन करते हो तो उसके बाद वो primary energy नहीं रह जाती। तो इलेक्ट्रिसिटी भी बनाई जाती है, हमें नेचुरली फॉन्ड नहीं है इलेक्ट्रिसिटी, सो इसे primary energy नहीं कहा जाता। ऑयल को the most important source of primary energy भी कहा जाता है क्योंकि इसके थ्रू ही हम व्हीकल्स का संचालन करते हैं और एरोप्लेन भी इसी के थ्रू चलाई जाती है। यह लगभग 1950 से यानी मिड फिफ्टीज़ से ये most important source of primary energy है। तो इसे हम लिक्विड सोना भी कहते हैं या तरल सोना भी कहा जाता है क्योंकि कई देशों की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से ऑयल पर निर्भर है या लाइक सऊदी अरब, और ये काफ़ी अमीर भी कही जाती हैं क्योंकि इनके पास काफ़ी हद तक ऑयल है या क्रूड ऑयल है इनके पास। सो, अब हम बात करेंगे प्राइमरी फ्यूल्स के बारे में, यानी कि जो भी हमें नेचुरली फाउंड होता है, जो फ्यूल जिसके थ्रू हमें primary energy प्राप्त होती है उसे हम प्राइमरी फ्यूल कहते हैं। लाइक कोल, क्रूड ऑयल, ये सभी हमें नेचर में फाउंड होता है, सो इन्हें हम प्राइमरी फ्यूल्स कहते हैं। So thanks for paying attention. आपको आज का वीडियो कैसा लगा? सो नेक्स्ट पार्ट में हम सेकेंडरी एनर्जी के बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मेरा एक सवाल है कि what is earth's primary source of energy. So अगर आपने वीडियो देखी होगी तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, वाटर, वाइंड, सन और गैसोलीन। सो कमेंट में लिखना ना भूलें। थैंक्स।